Hello dear students, we were considering our chapter Concepts of Revenue. Today we are going to discuss the revenue concept in monopoly and monopolistic competition. तो देखो स्टूडेंट्स क्या होता है कि हमने बात की थी कल परफेक्ट कंपटीशन की, वहाँ पे हमारा जो ए आर था वो क्या हो रहा था, कांस्टेंट, कि आप कितने भी यूनिट्स क्या करो सेल कर सकते हो उस एग्जिस्टिंग प्राइस पे। लेकिन Monopoly और Monopolistic में क्या होता है स्टूडेंट्स की प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है और क्लोज सब्सटीट्यूट्स होते हैं Monopolistic में तो। और Monopoly में चाहे वो सिंगल सेलर ही है, लेकिन वो अगर और ज़्यादा क्वांटिटी सेल करना चाहता है तो उसको अपना प्राइस क्या करना पड़ेगा, लोअर करना पड़ेगा, डाउन करना पड़ेगा। तो आज हम उसी कंसेप्ट के बारे में पढ़ेंगे स्टूडेंट्स कि जब हमारा ए आर कर्व क्या नहीं होता, कांस्टेंट नहीं होता। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि स्टूडेंट जैसे जैसे हमारी सेलिंग क्वांटिटीज़ बढ़ रही है तो हमें प्राइस क्या करना पड़ा, कम करना पड़ा। कि अगर कोई कस्टमर एक लेता है तो हम टेन रुपीज़ चार्ज करते हैं, वो कस्टमर क्या बोलता है कि मैं दो यूनिट्स ले लूँगा, तो आप क्या कर लेते हो प्राइस को नाइन पॉइंट फाइव, थ्री पे नाइन एंड फोर पे एट पॉइंट फाइव। टोटल रेवेन्यू क्या होगा, ten into one, nine point five into two, nine into three and eight point five into four. Marginal revenue ten minus zero ten, nineteen minus ten nine, twenty seven minus nineteen eight, thirty four minus twenty seven seven. तो यहाँ पे क्या हुआ स्टूडेंट्स कि हमारा जो हमने यहाँ देखा इस टेबल के अकॉर्डिंग कि ए आर क्या कर रहा है, डिक्लाइन कर रहा है, तो एम आर भी हमारा डिक्लाइन कर रहा है, मतलब गिर रहा है। ए आर जब पॉइंट फाइव से डिक्लाइन कर रहा है तो एम आर डिक्लाइन कर रहा है वन से, तो इसका मतलब जो एम आर की डिक्रीजिंग रेट होती है वो क्या होती है, ए आर की डिक्रीजिंग रेट से ज़्यादा होती है। तो अब डिक्रीज जल्दी जल्दी हो रहा है एम आर ए आर से, तो ए आर क्या रहेगा, ग्रेटर देन रहेगा किससे, एम आर से, क्योंकि एम आर क्या है यहाँ पे टेन, यहाँ टेन एक पॉइंट पे, लेकिन यहाँ नाइन पॉइंट फाइव, यहाँ नाइन है M R, A R nine है तो एम आर एट है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ए आर क्या रहता है, ग्रेटर देन किससे, एम आर से। फिर क्या कहते हैं स्टूडेंट्स कि जब एम आर डिक्लाइन कर रहे हैं, कि ये जो डिक्लाइन कर रहा है नीचे की तरफ गिर रहा है, लेकिन फिर भी टी आर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। अगर हम टोटल रेवेन्यू की बात करें तो ये क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, लेकिन किस रेट से इंक्रीजिंग है ये मत समझना स्टूडेंट्स कि ऐसे तो डिक्रीज हो रहा है, एरो आपने ऐसे, मतलब ये इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, क्योंकि क्वांटिटीज़ का इंक्रीज डाउनवर्ड किया हुआ है हमने। तो ये क्या कह रहे हैं कि टोटल रेवेन्यू इंक्रीज होता है, लेकिन किस रेट से, डिक्रीजिंग रेट से, कि हर एडिशनल यूनिट से जो टोटल रेवेन्यू में इंक्रीमेंट होता है वो कम होता जा रहा है। पहले यूनिट से इंक्रीमेंट हुआ टेन का, सेकेंड यूनिट से इंक्रीमेंट हुआ नाइन का, थर्ड से हुआ एट का, फिर कितने का हुआ सेवन का। तो मतलब टोटल रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है, लेकिन इंक्रीज होने की स्पीड क्या है, डिक्रीजिंग, कि इस डिक्रीजिंग रेट से क्या हो रहा है, टोटल रेवेन्यू इंक्रीज होता है। कब, जब एम आर डिक्लाइन करता है। तो इसकी डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन भी स्टूडेंट्स हमें दी हुई है, लेकिन उससे पहले एक चीज़ और बोल रहे हैं क्या कि एम आर क्या कभी जीरो और नेगेटिव भी हो सकता है? तो हाँ जी, एम आर आपका जीरो और नेगेटिव भी हो सकता है। कौन कौन से केसेस में हो सकता है? तो देखो क्या कह रहे हैं कि देखो यहाँ पे अगर आप अपने प्राइस को इतना ज़्यादा रिड्यूस कर देते हो कि आपकी जो क्वांटिटी इंक्रीज़ होती है उसकी वजह से टोटल रेवेन्यू इंक्रीज़ होने की बजाय डिक्रीज़ हो जाता है, तो वहाँ पे आपका एम आर क्या होगा, जीरो और नेगेटिव भी हो सकता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे देखो हमारा एम आर फर्स्ट केस में कितना है, हंड्रेड, फिर कितना हुआ सिक्सटी, फिर क्या है zero, one fifty minus one sixty minus का टेन। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि आपका मार्जिनल रेवेन्यू क्या हो सकता है, जीरो और नेगेटिव में से कोई भी हो सकता है। टोटल रेवेन्यू इंक्रीज करना स्टॉप कर देता है स्टूडेंट्स कब, जब मार्जिनल रेवेन्यू जीरो हो जाता है। क्यों? क्योंकि इसके बाद देखो यहाँ जीरो होने के बाद क्या टोटल रेवेन्यू में इंक्रीमेंट हुआ, नहीं। तो टोटल रेवेन्यू अपने मैक्सिमम पे कब होता है, जब मार्जिनल रेवेन्यू आपका जीरो हो जाता है। टी आर डिक्लाइन करना स्टार्ट कर देता है कब, जब आपका एम आर नेगेटिव होने लग जाता है, तो टी आर देखो कम हो रहा है। उसके बाद क्या कह रहा है कि जैसे जैसे आपका एम आर डिक्लाइन करता है तो टी आर में जो एडिशन होता है वो कम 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 होता रहता है एवरी एडिशनल यूनिट से। तो टी आर इंक्रीज तो करता है बट कौन सी रेट से, डिक्रीजिंग रेट से। डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन देखें तो स्टूडेंट्स क्या कह रहा है कि देखो यहाँ हमने क्या बनाया, टोटल रेवेन्यू कर्व, और दूसरे में क्या बनाया, एम आर और ए आर कर्व। तो अभी हमने स्टडी किया था कि ए आर की वैल्यू क्या रहती है, ग्रेटर देन रहती है किससे, एम आर से। तो हमारा ए आर कर्व कौन सा बनेगा, ये वाला, कि इसके ऊपर क्या है, अगर हम यहाँ पे बात करें तो इतनी इतनी क्वांटिटीज़ पे जो ये इतनी ही क्वांटिटीज़ पे क्या हो गया जीरो, लेकिन इतनी क्वांटिटीज़ पे जो हमारा एम आर है, सॉरी ए आर है, वो कितना है, इतना। ठीक है स्टूडेंट्स, कि यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो हमारी कितनी सी सिर्फ इस क्वांटिटी के लेवल पे एम आर क्या है जीरो, लेकिन ए आर क्या है इतनी वैल्यू का मान लेते हैं ओ पी। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपका जो ए आर होता है वो ग्रेटर देन होता है किससे, एम आर से। यहाँ पे हमें टी आर शो किया हुआ है तो स्टूडेंट जब तक देखो हमारा एम आर पॉजिटिव था, मतलब जब उसने जीरो को टच किया तो उस टाइम पे हमारा टी आर भी क्या था, मैक्सिमम। उसके बाद जैसे ही हमारा एम आर नेगेटिव हुआ तो टी आर ने भी क्या डिक्लाइन करना स्टार्ट कर दिया। और जब T R M R sorry M R हमारा डिक्लाइन कर रहा था तो टी आर इंक्रीज तो हो रहा था, लेकिन किस रेट से हो रहा था, डिक्रीजिंग रेट से हो रहा था। मतलब क्या कि जब तक एम आर हमारा पॉजिटिव है तो टी आर इंक्रीज करता है लेकिन डिक्रीजिंग रेट से। एम आर जैसे ही जीरो हुआ तो टी आर मैक्सिमम, और एम आर जैसे ही नेगेटिव हुआ तो टी आर क्या हो जाता है हमारा मैक्सिमम, डिक्लाइन करना स्टार्ट कर देता है। फिर बोलता है स्टूडेंट्स के एवरेज रेवेन्यू भी कभी जीरो हो सकता है। हाँ जी, एवरेज रेवेन्यू आपका जीरो हो सकता है लेकिन आपका नेगेटिव नहीं होगा। एवरेज रेवेन्यू जीरो होने का मतलब क्या है कि आप फ्री में कुछ दे रहे हो, लेकिन नेगेटिव मतलब क्या कि आप किसी को प्रोडक्ट भी सेल कर रहे हो और साथ के साथ आप उसको क्या दे रहे हो, प्राइस भी खुद ही पे कर रहे हो। तो ऐसी कंडीशंस कभी भी नहीं होती।
तो इसके बारे में क्या लिखा है स्टूडेंट्स, देखो कि पार्ट ए आपकी फिगर का क्या शो कर रहा है, टी आर को, और पार्ट बी शो कर रहा है ए आर और एम आर को। वही रिलेशनशिप दिया हुआ है कि जब तक आपका एम आर पॉजिटिव था और डिक्लाइन कर रहा था तो आपका टी आर डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज कर रहा था। जैसे ही आपका एम आर जीरो होता है तो टी आर क्या हो जाता है, मैक्सिमम हो जाता है, और जैसे ही एम आर नेगेटिव होता है तो टी आर क्या हो जाता है, डिक्लाइन करना स्टार्ट कर देता है। और जिस पॉइंट पे एवरेज रेवेन्यू ही जीरो हो जाता है तो उस पॉइंट पे टोटल रेवेन्यू भी आपका क्या हो गया, जीरो। ठीक है स्टूडेंट्स, फिर उसके बाद क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, लेकिन ये एक बात ये भी ध्यान दो कि it may be noted है जीरो ए आर और नेगेटिव एम आर सिर्फ क्या है, थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटीज़ है in case of market economies. Market economies क्या उनसी होती हैं जहाँ पे डिमांड और सप्लाई के फैक्टर्स क्या डिसाइड करते हैं, प्राइसेस। तो ऐसे इकोनॉमीज में क्या आपका एम आर जीरो हो सकता है? नहीं। तो सिर्फ ये क्या है, थ्योरेटिकल एजम्पशंस हैं कि प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसा नहीं होता। तो उसके बाद स्टूडेंट्स ये रिलेशनशिप हमें एक फिर से टेबुलर फॉर्म में भी गिवन है क्या, कि टोटल रेवेन्यू हमारा किसके इक्वल होता है, एवरेज रेवेन्यू मल्टीप्लाई क्वांटिटी और एम आर के समीशन के। एवरेज रेवेन्यू हमारा किसके इक्वल होता है, total revenue upon quantity. Marginal revenue total revenue N unit minus में total revenue of N minus one unit. T R और एम आर में रिलेशनशिप की अगर एम आर कांस्टेंट रेट से क्या करता है, इंक्रीज करता है, तो टी आर भी कांस्टेंट रेट से इंक्रीज करता है। उसके बाद क्या कहते हैं, अगर एम आर डिमिनिशिंग हो रहा है तो टी आर भी आपका क्या करता है, डिमिनिशिंग रेट से इंक्रीज करता है। टी आर मैक्सिमम होता है तो एम आर क्या होता है, जीरो, और जब टी आर डिमिनिशिंग कर रहा होता है तो एम आर क्या होता है, नेगेटिव। ए आर और एम आर में अगर बात करें तो ए आर अगर डिक्रीज कर रहा है तो एम आर क्या करता है, ए आर से जल्दी डिक्रीज होता है, तो ए आर क्या रह जाता है, ग्रेटर देन किससे, एम आर से। अगर आपका ए आर कांस्टेंट है तो ए आर और एम आर क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, और दोनों किसके इक्वल होते हैं, प्राइस के। और कैसे शो करते हैं हम, हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन कौन से केस में की थी हमने, परफेक्ट कंपटीशन में। उसके बाद क्या कहते हैं, क्या एम आर नेगेटिव हो सकते हैं? हाँ जी, एम आर नेगेटिव हो सकता है, लेकिन ए आर कभी भी नेगेटिव नहीं होता। फिर देखो स्टूडेंट्स हमें कुछ हॉट्स क्वेश्चन गिवन है, क्या बोल रहे हैं, what is firm's demand curve. Firm का डिमांड कर्व क्या होता है, तो फर्म का डिमांड कर्व वही होता है स्टूडेंट जो उसका एवरेज रेवेन्यू कर्व होता है, क्योंकि एवरेज रेवेन्यू कर्व ही क्या दिखाता है, प्राइस और क्वांटिटी का रिलेशनशिप। हमने स्टडी किया था ना कि एवरेज रेवेन्यू किसके इक्वल होता है, प्राइस के, और एक्स एक्सिस पे हम क्या शो करते हैं, क्वांटिटी। तो फर्म का डिमांड कर्व क्या होता है, जो उसका एवरेज रेवेन्यू कर्व होता है वही फर्म का डिमांड कर्व भी होता है। What is firm's price line and what is its shape. Firm की प्राइस लाइन क्या होती है, ए आर कर्व ही होता है, और उसकी शेप की बात करें तो परफेक्ट कंपटीशन में हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन होती है, और Monopolistic और Monopoly फॉर्म में बात करें तो वो क्या होती है, डाउनवर्ड स्लोपिंग होती है। Okay students, this was all about today's class. In next class we will discuss our next topic. Thank you students.